Hello students, so class 10th chapter number 1, so उस देवेच आपाँ आज विस्थापन किरिया बारे पढ़ांगे, so types of reactions, किस तरह निया अलगला किरिया हैं, अरसाइनिक किरिया हैं, वो देवेच अगला topic जेड़ा है, वो है विस्थापन किरिया, so विस्थापन किरिया बारे शायद तुछी सारे जान दे हो उस देच की है कि आपा एक स्टैंड लेना है, स्टैंड देवेच एक टैस्ट्यूब अपाँ फिट कीती, वोस टैस्ट्यूब देवेच अपाँ कॉपर सल्फेड दा स्लूशन जो के ब्लू कलर दा सनू रवे दे मिल देने लेव देच, वो रवे लेने ने एदेच पाके पाणि देवेच छो दा मिलेगा, ते कल न केल देने ता अगएी मदद दे अले देऔर देच डू लटका देमांगे केल अबागे देमा रएक रवे लाई है, पर एदा रिजल्ट थानू वी पच्ची मेंट बाद अद्धे केंटे बाद जड़ा है नजरोना शुरू हो जाएगा होवेगा कि के ए जड़े केल ने जो इत्या पाँ एदे विच डुबोये सीगे कापर स्लफेत डुबोये सीगे होवेगा है क कापर स्लफेत जड़ा है वे ते जड़े लोहे सेट गयाँ हो जादा किर्या जड़ा है पाफ हो ज्यादा किर्या विच्चों कॉपर नों हटा आके ओधी जगा ते आप लोहे दा कोल बनोना शुरू बार देंदे हैं पाव के कॉपर जड़ा है कोल दे विच्चों बाहर निकलना शुरू है ते ओधी जगा ते लोहे दे किल्णा दे विच्चों लोहा कोड कोड के कोल दे विच जाना शुरू है ते लोहे दा सलफेड बनना शुरू है जदो की कॉपर जड़ा है किल्णा दे उपर जमना दूझे देवे चापां, सिंपल पाणी पागे रख्या, पाणी कोपर सिलफेर्ट देवे चेड़ी लोहे दी मेहिक रखी है तो दे उपपर कोपर सिलफेर्ट जाम जांदा है जब की सिंपल पाणी दी नीक दोते कोच भी नहीं हुंदा गुंदा कीसा हे रिसाइनीक कर्या यहां अंडाल है कि कोपर सुल्फेट दा कॉल जड़ा ओधे ज़कित लुहे-दे केला पर रख दे हां ता लुहे केल कॉपर सुल्फेट नूँ अपना कॉल विच कॉपर कटेंदेरे ने कॉपर कटेंगे बाहर रहा देने ते ओधी जगाते copper sulfate दे विच अपना जेडा है लोहा जेडा है वो अपना sulfate यह आपना protein बना लेंदा है पाव के copper sulfate खत्म ज़नदा है ओधी यह ज़गाते iron sulfate बन ज़नदा है ते copper जडा है वो बाहर किल्ला दे उपराण के जम जलना है इस Τरह नहें तरह ऑग किरिया ठीक है अजिस किरिया जो बटने एक तथ कौपर नो कौपर सुपोपर सुपेड दे को विघंता है घटा आ देता या विस्थापपद कर देता ठीक है विस्थापपद करके आप उत्धे लागे कोपर दी पतात है कोपर दी तात नाड़ों जादा कर्याशेल हैief यह करके लोहा जडा है कौपर सर्फेट दे को बीच्छों कौपर नो हटाकर अपना से लोहे दा सल Sesल्फेट नो होन दा तै कौपर केल वे क्वैश्ट नहीं से चले क्षाओं कombres काट कर्याशेल है कॉपर ने लोहे दे सल्फेट नो हटा के आपना सल्फेट नहीं मना सकता हाँ जेकर लोहे दी सल्फेट दे वेच आपां जिंक दी या किसी होर ज्यादा क्रियाशील तात दे वेच रखांगे जिंक दे केल राख दाएंगे जिंक दे ग्रैनूर राख दाएंगे ताँ जिंक सा सल्फेड बन जाएगा ते ओथे लुहा जड़ा है कोल जो बाहर आजाएगा आपका कहा सकते हैं कि विस्थापन किरिया ओ किरिया है जिस दे विच एक ताथ दूजी ताथ नूँ उस दे लून दे विच्चों विस्थापित करते हैं तो एक ताथ दूजी ताथ दे लून विच्चों उसनू विस्थापित करते हैं ठीक है ज़्या किरिया शील ताथ ही काट किरिया शील ताथ दे लून विच्चों उसनों विस्थापित करके आपना लून बना सागी है इस तरह भी किरिया नों आपना विस्थापन किरिया कहीं दे है तो हेठा और एक्जेम्पल्स ने लोहे दी जगाते जिए अपना जिंक लएने है जिंक भी जड़ा है वो ज़्यादा किरिया शील है कॉपर नालों जिंक भी कॉपर सल्फेड दे को ओड़े च्यों कॉपर नों बाहर कर देंदा है तो जिंक सल्फेड बना होता है ठीक है इस तरह जड़ा है लेड है लेड भी कॉपर नालो ज्यादा क्रियाशील है तो वो आपना सा क्लोराइड बना लेंदा है तो यह कॉपर हुबार कर दो है हाँ जे कॉपर सिल्फेट दे को ओलदे चैसी सोना पामांगे जाँ चांदी पामांगे ता वो थे कोई क्रिया नी होएगी कॉपर सिल्फेट दे को ओल दा रंग نीला ही रहेगा क्योंके लोह है जे जरार सोना है जान चांदी है वो कॉपर सिल्फेट नालो काट क्रियाशील है वो उसनों ओदे कोल विच्छा नहीं कर सकजे थीक है? सो विस्थापन किर्या दे ज्यादा किर्या शीलता आत चेड़ी है वो काट किर्या शीलता दे लोन वेच्छों उसनों विस्थापत करके अपना लोन दोंगी